अयूब की बुस्तक 29 अध्याय को निकालीजे उसके एक और दो पद में लिखा हुआ है अयूब ने फिर अपने गुड बात उठाई और कहा भला होता कि मेरे दशा बीते हुए महनों कीसी होती जिन दिनों में परमेशर मेरी रक्षा करता था तब हम आगे पढ़ते हैं अयूब 29 सध्याय के तीन पद में जब उसके दीपक का प्रकाश मेरे सिर पर रहता था और उससे उज्याला पाकर में अधेर में चलता था ये अयूब के समरित के दिन थे अयूब 29 उसके चार पद में लिखा है वे तो मेरी जवानी के दिन थे जब परमेशर की मित्रता मेरे डेरे पर बनी रहती थी यहाँ एक मनुश्य है जो यूवा अवस्था से परमेशर की सिवा में है अयूब के पुस्तक 29 सध्या उसके 5 से 7 पद में हम पढ़ते हैं उस समय तक तो सरशक्तिमान मेरे संग रहता था और मेरे बाल बच्चे मेरे चारों ओर रहते थे तब मैं अपने पगों को मलाई से धो देता था और मेरे पास की चटानों में से तेल की धाराएं बहा करती थ जब जब मैं नगर के फाटा की ओर चल कर खुले अस्थान में अपने बैटने का अस्थान तयार करता था जी हां वह समरिद मनुष्य था वह जिस वस्तु को छूले वही सोना बन जाती थी वह समरिद ही नहीं प्रभावशाली मनुष्य भी था अयुब 29 अध्या उसके 8 और 9 पद में हम पढ़ते हैं तब तब जवान मुझे देखकर छिप जाते और पुर्णिय उठकर खड़े हो जाते थे हाकिम लोग भी बोलने से रुख जाते और हाथ से मुह बंद किये हुए रहते थे उसे देखकर बच्चे छिप जाते थे क्यो हो जाते थे हाकिम और प्रधान भी मुह पर उंगली रख लेते थे वे अयुब से कुछ सुनने की बाट चोहते थे हाकिम उसके समक्ष तब तक चुप रहते थे जब तक कि वह उन्हें बोलने की अनुमती ना दे कितना महान व्यक्ति है हो अयुब 29 उसके 11 पद में लिखा ह क्योंकि जब कोई मेरा समाचार सुनता तब वह मुझे धन्य कहता था और जब कोई मुझे देखता तब मेरे विशय साक्षी देता था मेरे प्रियों, कस्तियों के उर नगर में समाज ने उसे सबसे बड़ा व्यक्ति चुना था, वह नगर का एक विशिष्ट जन था अयूब 29 उसके बारा पद में लिखा है, क्योंकि मैं द्वाहई देने वाले दीन जन को और असहाय अनात को भी छुडाता था वह ब्रिधों को पेंसन देता था और कंगालों की सहता भी करता था अयूब 29 उसके तेरा पद में लिखा है, जो नश्ट होने पर था मुझे आशिरवात देता था और मेरे कारण विध्वा आनन्द के मारे गाती थी वह विध्वाओं के भी सुधी लेता था, ओह वह सब के लिए सोचता था अयूब 29 के 14 पद में लिखा है, मैं धर्म को पहने रहा और वह मुझे धांके रहा, मेरा न्याय का काम मेरे लिए बागे और सुन्दर पगड़ी का काम देता था अयूब भलाई के काम करता था, मनश्य उससे परामश लेता था अयूब 29 के 15 में लिखा है, मैं अंधों के लिए आखे और लंगडों के लिए पाव ठहरता था मेरे मित्र वह अंधों के स्कूल का अध्यक्ष था, वह विकलांगों के आश्रम का अभिभावक था कहने का मतलब है, अयूब एक विशिष्ट मनश्य था, हमें आज ऐसे नागरिकों की कैसी अवशकता है, कास हमारे बीच में ऐसे लोग होते अयूब 29 के 16 पद में लिखा हुआ है, दरिद्र लोगों का मैं पिता ठहरता था, और जो मेरी पहचान का ना था, उसके मुकदमे का हाल मैं पूछताच करके जान लेता था दान देने से पूर्व वा भली भाती निरिक्षन करता था, आज विश्वासियों में इसकी गण आवशकता है, अयूब किवल किसी वास्त्विक इस्तिती में ही सहयता करता था, सब समय नहीं अयूब 29 के 17 पद में लिखा है, मैं कुटिल मनुश्यों की डाढ़े तोड़ डालता और उनका सिकार उनके मुह से चीन कर बचा लेता था जी हाँ, वह नागरिक सदाचार न्याय वा विवस्था में विश्वास रखता था और उसके प्रभाव के कारण काम हो जाते थे के किनको के समान अंगिनत होंगे और अपने ही बसेरे में मेरा प्रान छूटेगा, मेरी जड जल की ओर फैली और मेरी डाली पर ओस राद भर पड़ी रहेगी, मेरी महिमा जियों की त्यों बनी रहेगी और मेरा धनुश्य मेरे हाथ में सदा नया बना रहेगा अयूब ने स्वैम से कहा, मैंने सब पा लिया है, अब मेरे पास सिवा निवरिती हे तूँ सब कुछ है, मैं अपने धरोंदे में मर जाओंगा, मैं अपने दिन रेत के कनो के समान बढ़ाओंगा और वयो विरिध होकर मरूंगा उसने सोचा उसके पास सब कुछ है, उसके पास एक अच्छा परिवार है, अच्छा स्वास है, कोई कलपना नहीं कर पाता था कि अयूप के पास कोई वस्तू नहीं है अयूप की पुस्तक 29 अध्या उसके 21 से 23 पद में लिखा है, लोग मेरी और कान लगाकर ठहरे रहते थे और मेरी समत्ती सुनकर चूप रहते थे, जब मैं बोल चुकता था तब वे और कुछ न बोलते थे, मेरी बाते उन पर मेह के समान बर्षा करती थी, जैसे लोग बर्षा की वैसे ही मेरी भी बात देखते थे, और जैसे बर्षात के अंध के वर्षा के लिए वैसे ही वे मुह पसारे रहते थे, वहां के नागरिक निर्ने लेने से पूर्ण, अयूप से मार्दर्शन खोशते थे, नियाय भी निर्ने लेने से पूर्व, अयूप की अनमती खोशत अधिपती भी उसके पत प्रदर्शन में चलते थे। निश्य ही वह एक महान प्रभावी एवं प्रतिष्ठित जन था। वे अयूप के एक एक शब्द का पालन करते थे। करकर बैठा करता था। और जैसा सेना में राजा या विलाप करने वालों के बेच शांती दाता वैसा ही मैं रहता था। जानता था कि समरिधी का जीवन क्या है। परन्तु अयूप मिथ्या स्वर्ग में था। स्मरन करें कि उसने अध्यातीन में क्या कहा था। पद 25 और 26 में। जिस डरावने बात से मैं डरता हूँ वही मुझ पर आ पड़ती है। और जिस बात से मैं भै खाता हूँ वही मुझ पर आ जाती है। मुझे ना तो चैन ना शांती ना विस्राम मिलता है परन्तु दुख ही दुख आता है। जी हां उसे अपने धरावने के उजड़ने का डर था और वही हुआ भी। उसे डर था कि कहीं पलक जपकते ही उसकी धन संपती चली ना जाए। और वही हुआ। अब उसके पास कुछ नहीं बचा है। उसकी मित्रों ने भी उसे सहारा नहीं दिया। और सच तो यह है कि उन्होंने उसे और जोर का धक्का दे दिया। अयूब अपनी धर्मिक्ता का प्रदर्शन कर रहा है। पद चौदा में सुनिये कि वह क्या कहता है। मैं धर्म को पहने रहा और वह मुझे ढाके रहा। मेरे न्याय का काम मेरे लिए बागे और सुन्दर पगड़ी का काम देता था। उसने बावन बार मैं और मेरा का प् पश्रता आप नहीं देखते हैं। अध्याय तीस में उसकी व्याथा और अभागे पन का वर्में चल रहा है। यहाँ पर अध्याय उन्तिस समाप्त होता है और हम अयूब अध्याय तीस से अपने अध्यान को जारी रखेंगे। अध्याय तीस उसके एक पद में लिखा है परन्तु अब जिनकी आयो मुझ से कम है वे मेरी हसी करते हैं। वे जिनके पिताओं को मैं अपने भेड बकरियों के कुत्तों के काम के योगे भी ना जानता था। ध्यान दीजे, मैंने अपनी पूर्व इस्थिति का वर्नन किया है परन्तु अब ये धूर्त आकर मुझ प के लिए भी काम पर नहीं रखता। आगे लिखा है अयोप तीस अध्या के दो और तीन पद में उनके भुजबल से मुझे क्या लाब हो सकता था। उनका पारुष तो जाता रहा। वे दरितरता और काल के मारे दुबले पड़े हुए हैं। वे अंधेरे और सुनसान मुझ पर लगते गीत गाते और मुझ पर ताना मारते हैं। वे मुझ से घीन खाकर दूर रहते या मुझ पर थूकने से भी नहीं डरते हैं। वे अयोप के बारे में निंदा के गीत गा रहे थे। वह जानता था है कि युवा लफंगो द्वारा निंदा का प्राप्त होना क्या होता है मेरे मित्र मैं आपके बारे में तो नहीं जानता परन्तु मैं अयूब की बाते सुनते सुनते उप गया हूँ पहले तो उसने अपनी महांता की चर्चा की अब वा सहनुभूती के लिए कह रहा है मैं कैसा बहान मनुश्य था पर अब देखो मेरे क्या दशा हो गई है यह किसका दोश है मेरे प्रियों परमेशर को क्यों दोश दें आज अनेक विश्वासियों का यही हाल है परमेशर को दोश देना संभव है वरन्तु बड़ी पवित्रता से मुझे सब आशिशे प्राप थी मैं कितना सक्रिय था मैंने मानो सेवा की और अब मुझे देखो कि मैं कितने कश्ट में हूँ जो भी हुआ इसलिए हुआ कि परमेशर भला है इसलिए नहीं कि वा भला नहीं है विश्वासी के जीवन में जो भी होता है इसलिए होता है कि परमेशर उसके जीवन में कोई लावकारी कारे कर रहा है। आजे देखे अंत में अयुप कहता है, अयुप तीस अध्याय के एक्तिस पद में इस कारण मेरी वीना से विलाप और मेरी वासुरी से रोने की ध्वने निकलती है। उसकी वानी वीना है, वह केवल विलाप का गीत ही गा सकता था, उसकी वांसुरी उसका रूदन था, वानी और आंसु एक हो गये थे, अर्थात उसका गला घुट रहा था, रोने के अतरेक्त कुछ भी नहीं बचा था, उसके दशा ऐसी हो गये थी, वह साहनु भूती खोज र उसकी जीवन में परमिश्वर असहय कर दिया गया था, वह एक अभिमाने पुरुष्ट था, वह परमिश्वर को सही कहने की अपेक्षा स्वयम को सही कह रहा था, सच तो यह है कि वह परमिश्वर को दोश दे रहा था, जी हां, आयूब की समस्या क्या थी? यह उसका घमन था, घमन ही के कारण तो शैतान का पतन हुआ था, अदन की वाटिका में भी यही पाप हुआ था, यह मनुशे के मन का कैंसर है, घमन का यह भयानक पाप हम सब के जीवन में है मेरे मित्रों, अयूब अपना प्रतिवाद अब समाप्त करता है, अध्याए 31 में हम देखते हैं कि अयूब के प्रतिवाद का अंत है, उनका वाद विवाद टकर की प्रतियोगिता थी, अयूब के विपक्ष में उसके तीनों मित्रों ने सहकारी प्रयास किया, उससे हरा दें और वह अंतता स्विकार कर ले कि वह बहुत बड़ा अर्थात महापापी है। उनका तर्क जैसा हमने देखा यह था कि यदि उसने महापाप ना किया होता तो परमेशर उस पर ऐसा घोर कष्ट नहीं आने देता। वाद विवाद की तीन सत्रों के पश्चात वे हार गये जिसका प्रमान यही है कि सोपर ने अयव को उत्तर नहीं दिया और अपनी बात कहता गया। उन्होंने उसे कोने में कर दिया था परन्तु वह लड़ते-ल़ते कोने से निकल आया था। अपनी रक्षा में वह परमेशर को दोश देता था। परमेशर ने उसे दंड देकर अनुचित काम किया है। संभाता मनुष्य सबसे बड़ा मुर्खता का काम करता है। वह अपने आपको उचित कहता है। जब परमेशर उस पर पाप का दोश डालता है। जी हाँ, जिस पल आप अपने आपको उचित ठार तो यही है कि हम स्वयम को पून रूप से दोशी माने और अपने आपको परमिशर के हाथों में छोड़ दें। जब हम ऐसा करते हैं तब परमिशर हमें धर्मी ठहराता है। जो अपने आपको धर्मी कहे उसके लिए केवल परमिशर का प्रकोप है। और वह जो स्वयम को दोशी ठहराए उसके लिए केवल अनुग्रह है या हमें अपने जीवन में स्मरन रखने के लिए अत्यधेक महत्पोन है मेरे मित्रों, दीनता एक ऐसा गुण है जिसकी हम प्रशंसा करते हैं और मनिश्यों में देखना भी चाहते हैं एक आधुनिक बॉक्शिंग प्रतियोगीता को पत्रिका में इस तथे के साथ छापा गया, दीनता की सजावट कुछ कामों में व्यवसाइक अनिवारेता है विशेश करके राजनीती और बॉक्शिंग में विजेप पाने के लिए, जो इसकी अवहिलना करता है उस पर जनता क क्रोध प्रगट होता है, हम चाहते हैं कि हमारे विजेता दीन बने, जब वे किसी आभागे को हमारे मनरंजन के लिए चित कर दिया हो, तो जो लुईस और राकी मार्सियानों की नाई कहे, उसने अच्छी कुस्ति लड़ी, मेरे मित्रों यह मानाव सोभाव है कि घमन करें, यह बॉक्सरों का सोभाव ही नहीं, यह मानाव सोभाव है, अयूप की पुस्तक से हमें शिक्षा मिलती है कि परमिर्षवर के समक्ष हम जैसे हैं वैसे ही हो, परमिर्षवर यहीं चाहता है कि हम उसके समक्ष अपना प्रतिवाद नहीं रख सकते, अपना बड़कपन या अ प्रतिक घमंड एवं अभिमान की बात का विरोध करेगा. अतर हमारे लिए यह बुद्धिमानी की बात है कि हम दीन एवं नम्र बनें. क्योंकि नम्रता के द्वारा ही हम पर मेशर और उसके उद्धार का उचित परिपेक्षय अंतर ग्रहन कर पाते हैं. मेरे प्रियों वेदी की पुकार में आगे आना आज एक प्रचलित अभिहास है. परन्तु वह उद्धार नहीं दिलाता. इसका कारण है कि अनेक जन घमंड के साथ सामने आते हैं. क्या आपने वर्मेशर के वच्छन में मन की दीनता के बारे में पढ़ा है? कि पर्मेशर उसे कैसा स्विकारे कहता है? भजन सहिता 34 उसके 18 पद में व्यक्त है. यहुआ तूटे मन वालों के समेप रहता है और पीसे हुओं का उद्धार करता है. जी हाँ, आप स्वयम देख सकते हैं कि वास्त्विक मन फिराव की इस्तिती यही है. हमें दावद की नाई इसे अंतरग्रहन करना है. दावद ने भजन सहिता 51 में अपना पश्टाप और पाप स्विकार किया है. भजन सहिता 51 के सत्रा में लिखा हुआ है, तूटा मन वर्म पर्मेश्र से व्योहार करते समय आप उसके बराबर नहीं और नहीं अपनी अकिंचन भलाई को उसके सामने रख सकते हैं. हमें यह इस पस्ट जान लेना है कि हम पर्मेश्र के समक्ष मन की दीनता में आते हैं. यह संपुन्द बाइबल की शिक्षा है. यहसा है नभी की वह यू कहता है, मैं उचे पर और पॉउत्र स्थान में निवास करता हूं और उसके संग भी रहता हूं जो खेदित और नम्र है कि नम्र लोगों के हिरदय और खेदित लोगों के मन को हरशित करूं. दीन और नम्र मन की समस्या, राजनेताउं या बोकसरों या किसी प्रका मेरे विचार के खिलाड़ी ही नहीं परन्तु सब विश्वासियों की है और विशेश करके पर्मिर्षर के सब सेवकों की। मेरे विचार में हम कह सकते हैं कि अहंकार और आत्म भिमान पर्मिर्षर के सेवकों में प्रगट हो तो अत्यधिक अस्विकारे होते हैं। फिलिपियों की पत्री दो अध्या के साथपद में लिखा है, अपने आपको ऐसा सुन्ने कर दिया और दास का रूप धारन किया और मनुश्य की समानता में हो गया. मेरे प्रियों, विश्वासी का घमन इस प्रभी इशु से कैसा असंगत है? घ्रिनित, आंकारे, स्वाभिमानी, मसीही आचरन और मसीही सेवा जगन्य बात है. इसे अंतिम भाग में आयोब ग्रहन योग्य प्रतीत नहीं होता है, क्योंकि वह स्वयम ही अपने प्रशंसा में क कहता है कि वह कैसा महान, प्रभावशाली, भला मनश्य था और फिर वह अपने दशा पर साहनुभूती की याचना करता है. अपने प्रतिवाद के अंति में भी वह स्वयम को ही अत्यदिक भला मनश्य कहता है. झुक शोते हैं कि वह स्वयम है. ताहि को है याचना करता हैं टू Samm